रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम आए दिन छोटी मोटी बीमारियों से बचाव के लिए कई तरह के घरेलू नुस्खे और जड़ी बूटियों का उपयोग करते हैं। इन्हीं जड़ी बूटियों में से एक है ashokarishta, जिसे आयुर्वेद में कई स्वास्थ्य लाभों के लिए प्रयोग में लाया जाता है। दोस्तों, ये मानव स्वास्थ्य के लिए कितनी उपयोगी है और इसे किन किन स्वास्थ्य समस्याओं में आप प्रयोग कर सकते हैं, इस बात को गहराई से दोस्तों हम समझने का प्रयास करेंगे आज के हमारे इस वीडियो में। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं दोस्तों ashokarishta क्या है और इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं, तो हमारे इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आप सभी का हमारे Channel Knowledge Sathi पर। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि ashokarishta है क्या और उसके बाद हम जानेंगे इसके क्या फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, ashokarishta एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसे अशोक के पेड़ के अर्क के साथ पानी, गुड़, धातकी, सफ़ेद जीरा, मुस्ता को मिलाकर तैयार किया जाता है। इसे खासकर महिलाओं से संबंधित कुछ विकारों में इस्तेमाल में लाया जाता है। इन विकारों में शामिल हैं अनियमित मासिक चक्र, असंतुलित हार्मोन, पेट में दर्द और कमर दर्द जैसी समस्याएं। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि इसे पुरुष इस्तेमाल नहीं कर सकते। इस वीडियो में दोस्तों आगे चलकर हम आपको ashokarishta के फ़ायदों के बारे में विस्तार में बताएंगे, जिससे कि आप समझ सकें कि इसके और क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें इसके औषधीय गुणों के बारे में, तो दोस्तों ये कार्डियोटॉनिक है, यानी कि आपके हार्ट के लिए दोस्तों ये बहुत अच्छा होता है। ये इम्यून मॉड्यूलेटर के तौर पे काम करता है, यानी कि आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। कार्मिनेटिव यानी कि दोस्तों गैस अगर बन रही है तो उससे आराम दिलाता है। डाइजेस्टिव यानी कि आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाता है और दोस्तों ब्रेन टॉनिक है, यानी कि आपकी दिमाग की शक्ति को भी ये बढ़ाता है। इसके अलावा शरीर में किसी भी तरह की जलन हो तो उसको भी ये दूर करने का काम करता है। तो दोस्तों ये सभी बेनिफिट हमें ashokarishta के प्रयोग से देखने को मिलते हैं। तो आइए दोस्तों सीधे बात करते हैं इसके और क्या-क्या फ़ायदे होते हैं हमारी हेल्थ के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहले इसका प्रयोग किया जाता है पेट दर्द में। दोस्तों इसमें कार्मिनेटिव यानी कि गैस से राहत दिलाने वाला गुण होता है। इसके अलावा दोस्तों ये डाइजेस्टिव होता है, आपके पाचन शक्ति को भी स्ट्रॉन्ग करता है। इसके आधार पर दोस्तों आप ये कह सकते हैं कि ये आपकी गैस और अपच के कारण होने वाले पेट दर्द की समस्या में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। वहीं दोस्तों ashokarishta से संबंधित एक और रिसर्च में हमें ये भी पता चलता है कि दोस्तों ये पेट दर्द में यानी कि अन्य पेट दर्द में भी फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों इन दोनों बातों को देखते हुए पेट दर्द से राहत दिलाने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों इसका दूसरा जो प्रयोग लाया जाता है वो महिलाओं के लिए है, यानी कि उनके मासिक धर्म से संबंधित। दोस्तों मासिक धर्म की तकलीफ से राहत दिलाने के साथ ही ashokarishta नियमित मासिक धर्म की प्रक्रिया को बनाए रखने में भी मदद करता है। इसके फ़ायदों से दोस्तों जुड़ी एक रिसर्च में हमें साफ तौर पर पता चलता है कि दोस्तों ashokarishta महिलाओं को पोषण प्रदान करता है और दोस्तों खून और प्रजनन तंत्र को नियंत्रित करने के साथ साथ बिगड़े हुए हार्मोनल बैलेंस को भी ठीक करता है, यानी कि दोस्तों हार्मोनल इम्बैलेंस को बैलेंस करने का ये काम करता है। इससे दोस्तों महिलाओं को नियमित मासिक चक्र को बनाए रखने में मदद मिलती है। साथ ही दोस्तों इसमें मौजूद कमर और पेट दर्द से राहत दिलाने वाले गुण के कारण ये मासिक चक्र के दौरान होने वाली तकलीफ को कम करने में भी मदद करता है।
इसके दोस्तों कुछ और फ़ायदों की बात करें तो हमारी इम्यूनिटी को दोस्तों ये स्ट्रॉन्ग करने का काम करता है, क्योंकि दोस्तों जैसे कि हमने वीडियो में जाना इसमें इम्यून मॉड्यूलेटर गुण होते हैं, जिसके चलते दोस्तों शरीर में किसी भी तरह की कमज़ोरी हो और आप बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ जाते हो तो दोस्तों अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अल्सर में भी दोस्तों इसका प्रयोग लाया जाता है। इस बात का दोस्तों हमें जिक्र मिलता है अशोक पेड़ से संबंधित एक रिसर्च में। इस रिसर्च में माना गया है कि दोस्तों अन्य औषधीय गुणों के साथ ही अशोक के पेड़ में एंटी अल्सर यानी कि अल्सर से राहत दिलाने वाले गुण भी मौजूद होते हैं। वहीं अशोक का अर्क दोस्तों इस्तेमाल करके ही ashokarishta को तैयार किया जाता है। इस आधार पर दोस्तों ashokarishta को आप अल्सर से संबंधित समस्याओं को दूर करने के लिए भी प्रयोग में ला सकते हैं। दोस्तों ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर भी होता है, यानी कि दोस्तों कई सारी गंभीर समस्याएं जैसे कि प्रतिरोधक तंत्र विकार, बढ़ती उम्र, हार्ट से जुड़ी समस्याएं, तंत्रिका संबंधी समस्याओं का कारण भी दोस्तों बनी रहती हैं। इन सभी समस्याओं से मुक्त रहने के लिए दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर खाना हमें लेना चाहिए। वहीं ashokarishta से संबंधित दोस्तों एक रिसर्च में हमें इस बात का जिक्र मिलता है कि फिनोलिक यौगिक से भरपूर होने के कारण ashokarishta में एंटीऑक्सीडेंट गुण भी मौजूद होते हैं। इस कारण दोस्तों ये शरीर के मुक्त कणों के प्रभाव से बचाने में भी ashokarishta फ़ायदेमंद माना जाता है। दोस्तों ऑस्टियोआर्थराइटिस में भी ये फ़ायदेमंद हमें देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें अशोक के पेड़ का अर्क प्रयोग में लाया जाता है। एक रिसर्च में भी दोस्तों ये बात सामने आई है कि अशोक का अर्क हड्डियों के घनत्व को बढ़ाकर हड्डियों को मजबूत बनाता है। इससे ऑस्टियोआर्थराइटिस की समस्या में काफ़ी हद तक दोस्तों आपको आराम देखने को मिलता है। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ले रहे हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस के लिए तो आप यहाँ पर ashokarishta का प्रयोग भी कर सकते हैं एक ट्रीटमेंट के तौर पर। अब दोस्तों बात करते हैं इसमें क्या-क्या पोषक तत्व होते हैं। तो दोस्तों इसमें हमें देखने को मिलते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, एल्कलाइड, ग्लाइकोसाइड, टेनिन्स और फ्लेवोनॉइड। अब इसका सेवन दोस्तों आपको कैसे करना चाहिए, तो दोस्तों आमतौर पर आप इसका सेवन तो दोस्तों आप इसका सेवन 15 से 25 एम एल के बीच में दिन में दो बार प्रयोग में कर सकते हैं या प्रयोग में ला सकते हैं। खाना खाने के बाद में दोस्तों आपको इसका प्रयोग करना होता है, यानी कि 15 से 25 एम एल के बीच में दोस्तों आप इसका यूज़ कर सकते हैं अगर आपकी एज 18 साल या उससे ज़्यादा है। तो इस तरह से दोस्तों आप इसका प्रयोग करें। अब वहीं अगर आप बात करें क्या इसे हमें लेते समय कुछ सावधानी अपनानी चाहिए, तो दोस्तों बिना पानी के ashokarishta का उपयोग नहीं करना चाहिए। यानी कि दोस्तों जितनी मात्रा पे आप ashokarishta ले रहे हैं उतनी ही मात्रा में आपको पानी भी लेना है। मान लीजिए अगर आप दोस्तों 15 एम एल ashokarishta लेते हैं तो 15 एम एल पानी के साथ में आपको इसका प्रयोग करना चाहिए। खाली पेट दोस्तों इसका सेवन करने से हमें बचना चाहिए, ये हमेशा खाना खाने के बाद ही लिया जाता है। दोस्तों ashokarishta को कई सारी कंपनियां बाज़ार में बनाकर बेचती हैं, जैसे कि पतंजलि, वैद्यनाथ, डाबर, झंडू। तो दोस्तों आप इनमें से किसी भी कंपनी के ashokarishta को खरीद सकते हैं, फिर उसका सेवन करना आप शुरू कर सकते हैं।
तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा और पसंद आया होगा। ऐसी और भी ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए हमारे Channel Knowledge Sathi को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी करें। वीडियो में अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।